हेलो एवरिवन, वेलकम टू आर चैनल आईपेडिक हर्ब्स आपको चीजों की जानकारी के लिए आपको ये वीडियो लास्ट तक देखनी होगी इसी के साथ जो भी मेरे इस वीडियो को देख रहे हैं और अभी मेरे चैनल पर नहीं आए हैं में जुब लोगों से रिक्वेस्ट कि प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते और बेल अगर आप उनलाइन ओर करना चाहते हैं तो उसके लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है आप लोग उस लिंक पर जाकर उन प्रड़क्स को ऑनलाइन ओर कर सकते हैं देखे एक टाकतवर शरीर हर तरह की निजी जरूरतों को पूरा करने के लिए ब जाते हैं या फिर अपने प्रड़र्शन को उस जोश के साथ नहीं कर पाते हैं जैसा कि वो चाहते हैं और इसी वजह से कई बार उनके निजी संबंदों में भी काफी साला दिक्कते आने लगती हैं लेकिन आपकी समस्या को दूर करने के आज मैं आपके लिए जो पाई ले के साथ ही आपके जोश को बढ़ाने के लिए पूरी तरह से काम करता है जिससे आपके शरीर में कामेच्छ भी बढ़ती है और आपके उतेजना भी बढ़ना शुरू हो जाती है जिससे तनाव भी आता है और साथ ही जिन लोग का मोर असानी से नहीं बन पाता है उन लोग के भी काम करता है आपके समझे के इस नुस्खे को लेने के बाद आप जैसे ही बिस्तर में जाएंगे आप दो गंटे से पहले बिस्तर से हटेंगे नहीं और या तो आप जितनी देर तक चाहें उतनी देर तक भी रुके रह सकते हैं चलिए तो मैं आगे बढ़ती हूं इस उपा मखहाने का पाउडर है यादि कि मेने मखह Gerade करकर ऑनका इस तरह से और बनाया है खिशब पर तो आपको सबसे पहली चीज तो यह लेनी है और जो दूसरी चीज है वह शहेत उसके बाद आपको एक बरतन लेना है और उसके बाद आपने जो मखाने का पाउडर उसे घिसकर बनाया है उसे हम इस बर्तन में डालेंगे हमें इस पाउडर की सिर्फ दो चमश डालनी है यहाँ पर मैं एक बार का नुस्खा बना रही हूँ इसलिए मैंने यहाँ पर सिर्फ दो चमश लिया है अगर आप जादन उसका बनाना चाहते हैं तो आप इसकी क्वैंटिटी को इंक्रीज कर सकते हैं अब हमें इसे अच्छे से भुन लेना है दीमी आज पर याद रखें इसे भुनते समय इस तरह से चलाते रहें जिससे यह पाउडर जल ना जाए तो आपको इसे इस तरह से चलाते रहना है और आपको इसे तब तक भुनना है जब तक गोल्डन राउन ना हो जाए याद रखें जब गोल्डन राउन हो जाएगा तो उसके बाद आपको गैस बन कर देने हैं यहां पर यह जो मैंने मखाने का पाउडर इस्तमाल किया है वो आप देख सकते हैं हलका हलका ब्राउन भी होने लगा है और यह मैंने इसलिए इस्तमाल किया है क्योंकि इसमें इतनी ज़्यादा ताकत होती है कि हर तरह की दवाईयां, हर तरह की चीज़ें इसके सामने फेल है अब देख सकते हैं इसका कलर धीरे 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 चेंज हो रहा है अब हमें इसे बस थोड़ी देर के लिए और भुनना है जादा जादा 10 और 15 सेकंड के लिए अब यह जो पाउडर है वो अच्छी तरह से भुन चुका है और आप देख सकते हैं यह इस तरह से गोल्डन ब्राउंट में भी आ गया है मैं आपको दिखाती हूं आप देख सकते हैं यह इस तरह से गोल्डन ब्राउंट हो चुका है यानि कि अभी अच्छी तरह से भुन च अब आपको क्या करना है अब आपको शहत लेना है और आपको शहत की एक चमझ इस पावडर में एड़ करनी है याद रखे अगर आप दो चमझ मखाने का पावडर ले रहे हैं तो आप एक चमझ शहत लें अब हम इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अब मक्हानी के पाउडर में शेहर बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है और वो इस तरह का कुछ मिक्सचर बन गया है अब आपको क्या करना है आपको इस नुष्खे को लगा तर 10-15 दिनों तक इस्तिमाल करना है और यकीन मालिएगा 10-15 दिनों के अंदर ही आपके अंदर इतनी ज़्यादा ताकत आजाएगी कि आप चार पहलवानों को भी पीछे छोड़ देंगे जी हाँ ये नुष्खा आपकी हर तरह की परिशानी को दूर कर देगा फिर चाहे आपकी समस्या हो समय कम लगने की, मरदाना कमजोरी की, तनाव ना आने की, बीवी के सामने शर्मिन्दा होने की, मूड ना बनने की, कोई भी समस्या हो मरदाना कमजोरी से जुड़ी हुई ये नुष्खा हर एक समस्या को पूरी तरह से खतम कर देगा, और आपको इतना ज़रा ताकत वर बना देगा, कि आप अपनी बीवी के सामने के भी शर्मिन्दा नहीं हो पाएंगे, और उन्हें वो सारा सुक दे पाएंगे, जो वो चाहती थी यानि कि इसे इस्तमाल करने के बाद आप अपनी बीवी को चरम सुका आनन भी दिला पाएंगे, और जितनी देड़ तक चाहें अपनी निजी क्रिया को चालू रख पाएंगे तो ये था अज का मेरा बेहत्री नुपा जिसमें मैंने आपको बताया कि आप बहुत ही आसान तरीके से अपनी मर्दाना ताकत को कैसे बढ़ा सकते हैं और अगर आपको इस तरह की और भी कोई यौन समस्या हैं तो आप नीचे दिये हुए नंबर पर कॉल लगा कर अपनी परिशानियों के आयरवेतिक उप्चार पासकते हैं आयोग आप सभी को मेरी वीजियो पसंद आई हो और अगर आप कोई वीजियो पसंद आई है तो प्लीज इसे लाइक करना शेयर करना और कॉमेंट करना ना भूले क्योंकि कॉमेंट करने से हमें पता चलता है कि आप कोई वीडियो कैसी लगी और हमें फीडबेक्स मिलते हैं जिससे हम आपके लिए और भी बहतरीन वीडियोज लाते हैं